इसे इस रुप से मानिय डॉक्टर मनमोन सिंग्जी का स्मरण करना चाहूंगा छे एक बार इस सदन में वो अपने मुल्यवान विचारों से है और नेता के रुप में भी और प्रतिपक्ष में भी नेता के रुप में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है वैचारिक बद्वेद कभी बहस में छिटा कसी वो तो बहुत अलपकाली होता है लेकिन इतने लंबे अर्षे तक जिस प्रकार से उन्होंने इस सदन का मारदर्शन किया है वो हमेशा हमेशा जब भी हमारे लोकतंत्र की चर्चा होगी तो कुछ मानिय सदस्यों की जो चर्चा होगी उसमें मानिय डॉक्टर मनमोन सिंग की योगदान की चर्चा जुरूर और मैं सभी सांसदों से चाहिए सदन में हो या उस सदन में हो जो आज है वो चाहिए बविश में आने वाले हो मैं उनसे जरूर कहूंगा कि ये जो मानिय सांसद होते हैं किसी भी दल के क्योण हो लेकिन जिस प्रकार के उन्होंने अपने जीवन को कंड़क किया होता है जिस प्रकार की प्रतिभा के दर्शन उन्होंने अपने कारकाल में कराए होते हैं उसका हमने एक गाइडिंग लाइट के रूप में सिखने के लिए प्रयास करना चाहिए मुझा आद है उस कदन के अंदर लास्ट कुछ दिनों में एक वोटिंग का आउसर था वीशे तो मैं छूट गया है मेरा लेकिन पता था कि विजय ट्रेजरी मेंड की होने वाली है अंतर भी बहुत था लेकिन डॉक्टर मनमोन सिंग जी वीलचेयर में आए वोट किया एक सांसद अपने दाईत्व के लिए कितना सजग है उसका वो प्रुदार है वो पेरक उदार था इतना ही नहीं में देख रहा था कभी कमिटी के चुना हुए कमिटी मैंबर्स के वो विलचेयर में भोड़ देने आए सवाल ये नहीं है कि वो किसको ताकर देने के लिए आय थे मैं मानता हूँ वो लोकतंत्रों को ताकर देने आय थे और इसलिए आज विशेश रुप से मैं उनके दिरगायू के लिए हम सब की तर्व से प्रांथना करता हूँ वे निरंतर हमारा मारदर्शन करते रहें हमें प्रेणा देते रहे